हेलो दोस्तों आज हम सीखेंगे साइन्स और सिम्टम्स ओफ हार्ट फेल्यूर जब हार्ट बॉड़ी के आवशकता के हिसाब से ब्लेड पंप नहीं कर पाता उसे कहते हैं हार्ट फेल्यूर हार्ट फेल्यूर के कई साइन्स और सिम्टम्स होते हैं जैसे हार्ट का ब्लेड पंप करने का ख्षमता कम होना हार्ट का लेफ साइड के निचले हिसे का तिकनेस बढ़ जाने के वज़े से उसमें ब्लेड ज्यादा नहीं रख पाता इसलिए बोडी ओर्गेंस को आवशक्ता के हिसाब से ब्लेड नहीं मिल पाता बोडी ओर्गेंस को ब्लेड पंप नहीं कर पाने के वज़े से बोडी के कई जगाओं में फ्लूर जम के सूजन आता है जैसे पैरों में, एंकिल्स में और एब्डॉमें में Fluid जमने के वज़े से plural effusion भी देखा जा सकता है Plural effusion यानी plural space में fluid जम जाता है Fluid जमने के वज़े से swelling और body weight बढ़ जाता है रोच के काम करते वक्त सास लेने में तकलीफ खासी और वीजिंग के कारण सास लेने में तकलीफ सीधा सोते वक्त सास लेने में तकलीफ और नेंद नहीं आना ब्लेट सर्कुलेशन ठीक से नहीं रहने के कारण चेक कर आना ठकान, कन्फूजन, डिप्रेशन और बेहोश होना देख सकते है हाट रेट बढ़ जाना, मतली, उल्टी, खाने में दिल्चस्पी नहीं रहना जैसे सिम्टम्स और साइन्स देख सकते है अगर इनमें कोई भी साइन्स और सिम्टम्स आपने देखा तो पेशन को तुरंत अस्पिताल ले जाना अच्छा होगा अगर प्राइब जाना अच्छा होगा